हालगी में एकता कपूर के रीबूट शो कसौटी जिंदिगी की में कुमालिका बनकर हिना खान ने दमदार एंजरी मारी है आपको बता दे कि हिना के संदा से अब फैंस काफे खुश हैं लेकिन आप हिना का एक ऐसा बयान सामने आया है जिसे सुनकर फैंस को छटका लगेगा दरसल हिना ने कहा है कि वो नहीं चाहती है कि उनके फैंस उन्हें इस अफ्तार में देख कर खुश हो बल्कि वो तो चाहती है कि उनके फैंस उनसे बेंतहा नफरत करें जी हां सुनकर आप जरूर चौक गए होंगे लेगिन हिना ने सच में यही बात कही है दरसल हागी में एक इंटेवी में हिना से कमॉलिका के बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने छट से कहा कि उनके संसकारी अफ़तार को जैसे लोगों ने प्यार दिया तो अब वो चाहती हैं कि कमॉलिका के खिर्दार के रूप में लोग उनसे नफरत करें दरसल हिना ने बताया कि ये रिश्टर क्या कहलाता है में एक संसकारी बहु का खिर्दार निभाने के बाद कमॉलिका का नेगेटिव रोल निभाना उनके लिए काफी चैलेंज इन रहा क्योंकि उन्होंने से पहले नेगेटिव कैरेक्टर्स को एक्स्प्लोर ही नहीं किया हिना कहती है मुझे यकीन है कि एक बहतरीन अनुभव रहेगा साथ ही काफी चुनाती पूर्ण भी क्योंकि मैं चाहती हूँ कि लोगों का दिल जीतने के अलावा मेरे इस किर्दार के रूप में मुझे से नफरत भी करें लोग तब ही तो ये रोल अपने असली मुकाम तक पहुच पाएगा आपको बता दें कि जब इसके अलावा हीना से ओरिजिनल वर्जन में कमोलिका का किर्दार निफाने वाली आक्टरस ओरशी से कमपैरिजन पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा मेरे खर में कसोटी को देखा जाता था मेरे स्कूल के दिनों में मेरी मा और दादी इस शो को देखा करती थी और अब नई सीजन में मैं इस शो का हिस्सा हूँ मैं बस यही चाहती हूँ कि एक बार फिर से ये शो कायम रहे और लोगों की दिलों पर राज करे जहां तक बात एक कमपैरिजन थी तो वो होना तो गलत है वलतो हिना की बातों से साफ है कि कमोलिका को दुबारा जीने का मौका हिना को जब मिल ही गया है तो वो अपनी तरफ से इसके दार को बहतिरिंग तरीके से निभाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है वैसे कमोलिका के रूप में हिनाखार आपको कैसी लग रही है कमेंट करके जरूर बताईए